नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले इस वीडियो को देखिए।
जब कांग्रेस योग के खिलाफ है, संस्कृत के खिलाफ है, मंदिर के खिलाफ है, गीता के खिलाफ है, शहीदों के खिलाफ है और राम सेतु के भी खिलाफ है, मैं सोचता हूं कि फिर वो कौन से प्रजाति के हिंदू हैं।
अब जरा सोचिए कि इस देश के युवाओं का सबसे बड़ा दुर्भाग्य है, दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय जो कि Bihar international school of yoga प्रकार योगा स्थापित उन्नीस जब कांग्रेस की सरकार थी, और यह मुंगेर में है, बिहार में। बिहार जो भारत के अंदर है, यानी भारत और अंतर्राष्ट्रीय यह एक योगा विश्वविद्यालय है जो दुनिया का सबसे पहला विश्वविद्यालय कांग्रेस ने बनवाया था, जिसको इस युवा ने कहा कि योगा के विरुद्ध में कांग्रेस थी। दोस्तों, आगे हम आपको बताना चाहेंगे कि कोई भी मंदिर, कोई भी मंदिर हो, मंदिर बनवाने का काम किसी सरकार का नहीं होता है। अगर आप किताब पढ़ेंगे, संविधान पढ़ेंगे तो आपको इस बात का ज्ञान होगा कि सरकार टैक्स वाली पैसा जो अपने पास रखती है, जिससे देश के विकास में लगाया जाता है, कोई भी सरकारें मंदिर नहीं बनवाती है। मंदिर एक ट्रस्ट बनवाता है, संस्थान बनवाता है, मंदिर सरकार नहीं बनवा सकती। सरकार कब्रिस्तान बनवा सकती है, शवदाह गृह बनवा सकती है, हिंदू के लिए अलग, मुसलमान के लिए अलग, ये कर सकती है क्योंकि वो मानव कल्याण के लिए है। मंदिर हमारे आस्था का विषय है, हमारी इच्छा है, और भगवान गरीब अमीर सबके लिए बराबर है। तो भगवान के नजर में तो सब एक समान है, भगवान को मानने की बात है। मंदिर मस्जिद जरूरी है अगर आपकी श्रद्धा है तो, लेकिन मंदिर बनाने का काम सरकार का नहीं है। मंदिर तोड़ने का काम सरकार का जरूर है, क्योंकि अगर सरकार को लगता है कहीं से हाईवे लेके जाना है, कोई टनल बनाना है, कोई सुरंग बनाना है, वो मंदिर तोड़ देगी वहां पे सरकार। तो अब जान लीजिए, कांग्रेस के राज में हटे चौंतीस मंदिर। कांग्रेस के पूरे सरकार, उसके कांग्रेस की सरकार जितने दिन रही पूरे कार्यकाल में चौंतीस मंदिर हटे, ये दैनिक भास्कर का रिपोर्ट है। और भाजपा के सत्ता में आने के बाद तिहत्तर मंदिर हटे। आप इस बात को जान लीजिए। और यह बच्चा जो कह रहा था कि संस्कृत के खिलाफ, आप जानते हैं कि जब मंदिर है तो संस्कृत जरूर है। और मंदिर में चूंकि जब हमारे पंडित लोग मंत्र पढ़ते हैं, संस्कृत में पढ़ते हैं और हमें सुनाते हैं, तो दोस्तों संस्कृत और मंदिर एक दूसरे के पूरक हैं। और आपको जानकर यह खुशी होगा कि बिहार के दरभंगा में हमारे पास एक ऐसा स्कूल है, त्रिवेणी संस्कृत महाविद्यालय रघुनाथपुर, प्रखंड हायाघाट, जिला दरभंगा, जहां मुस्लिम बच्चे भी धारा प्रवाह संस्कृत पढ़ते हैं, सारे श्लोक याद करते हैं, उनको याद है। ये मुस्लिम बच्चे भी उस स्कूल में संस्कृत पढ़ने जाते हैं। ये कितनी गर्व की बात है, कितने मतलब सौभाग्य की बात है कि संस्कृत से मुस्लिम भी दूर नहीं रह रहे हैं, वो भी मुस्लिम के बच्चे भी संस्कृत पढ़ते हैं। और यह विद्यालय आप जान लीजिए यह विद्यालय का स्थापना 1950 में हुआ और इसको शायद 70 के आसपास में इसकी मान्यता दी गई थी। दोस्तों, सरकार कांग्रेस की ही थी। तो ऐसे बच्चे जो अंधभक्त बने पड़े हैं, इसका सीधा वजह होता है व्हाट्सएप पर ज्ञान लेना। दोस्तों, इन्होंने कहा कि गीता, गीता के खिलाफ जब है कांग्रेस, कांग्रेस किसके खिलाफ? गीता के खिलाफ। अब एक बात मैं इनको बताना चाहूंगा कि गीता, गीता का उपदेश महाभारत में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को देते हैं और यह महाभारत प्रसारित करने वाला भी सरकार कांग्रेस ही थी। 1988 से 1990 में यह एपिसोड चला था महाभारत का दूरदर्शन पर, 1988 से 1990 का, और टोटल चौरानवे एपिसोड आपने बच्चे में देखा होगा, ऐसे बैठ बैठ के हम लोग देखते थे। देखे थे कि नहीं देखे थे? आप देखे होंगे, भले मेरा जन्म तो इक्यानवे में है और आ, जो बुजुर्ग लोग होंगे, हमसे बड़े उम्र के लोग होंगे, वो सब जानते होंगे और हमारे उम्र वाले भी जानते होंगे, हम लोग की उम्र में भी ऐसे लोग टीवी देखा करते थे और महाभारत वहीं चलती थी। अगर गीता का विरोध कांग्रेस करती तो शायद ये प्रसारित नहीं करती। इतना ही नहीं, इन्होंने कहा राम सेतु का चर्चा किया, राम सेतु रामायण में आता है, तो राम सेतु की चर्चा रामायण उन्नीस सौ सतासी में दूरदर्शन पर एपिसोड अठहत्तर, अठहत्तर एपिसोड में दिखाया और यह लड़का कह रहा है कि कांग्रेस ने राम सेतु का विरोध किया। दोस्तों आगे आ जाइए, कहा कि शहीदों को सम्मान नहीं दिया कांग्रेस ने। दोस्तों एक बात जान लीजिए, सरकार कोई भी रही है, शहीदों को सम्मान हमेशा दिया गया था, लेकिन ये बीजेपी ही सरकार है जिसने ये अग्निवीर बनाया और अग्निवीर को शहीद होने के बाद भी शहीद होकर दर्जा नहीं दिया जाता है। ये सरकार भाजपा की ही सरकार है। और अगर यह लड़का स्कूल गया होता, इसके पिताजी डंडा लेके इसके पिछवाड़े पर डेली चार डंडा मारते और मोबाइल हाथ से छीनकर इसके हाथ में किताब पकड़ा के स्कूल ले जाते, तो यह लड़का को जरूर पता होता। और छठा क्लास में संस्कृत भी पढ़ना था। दुर्भाग्य यह हुआ कि इसके पास हाथ में मोबाइल लग गया और इसको किताब नहीं मिला और पिताजी ने इनको स्कूल नहीं भेजा। प्राइवेट स्कूल तो छोड़ दीजिए, अगर गरीब का बच्चा भी सरकारी स्कूल में जाता है तो उसको भी पता होता है कि छठे क्लास से हमको संस्कृत पढ़ना शुरू हो जाता है और छठे क्लास में संक्षिप्त रामायण भी पढ़ लिए। बाकी दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस पर comment जरूर करिएगा। दुर्भाग्य है इस देश का कि लोगों को ऐसे अंधभक्त बनाया जाता है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के द्वारा।
तो इसीलिए किताब को पढ़िए और ज्ञान को अर्जित करिए और कुछ बोलने से पहले एक बार जरूर सोचिए कि मैं जो बोल रहा हूं क्या ये मेरे देश हित में है। अगर मैं देशभक्त हूं तो देशभक्त होने के लिए कैसी बात बोलना भी एक क्रांतिकारी ही चीज है। बोलना कोई साधारण चीज नहीं है। अगर आप बोलते हैं, अगर गलत चीज प्रसारित प्रसारित करते हैं और प्रचार करते हैं गलत चीजों को, तो इसका मतलब है कि आप अपने समाज को गर्त में डुबाने जा रहे हैं, आप उसको बर्बाद करने पर लगे हुए हैं। इसलिए सच का साथ दीजिए और लोगों का आंख खुले, इसके लिए आप भी एक क्रांतिकारी हैं। इस वीडियो को देखने के बाद वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए ग्रुप में, कम से कम दो चार पांच गो अंधभक्त सुधर जाए और ये बात दोबारा ना कोई बोल पाए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।